हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब मस्त होंगे, बेस्ट होंगे। दोस्तों, हमारे घर में यह बिन बुलाए मेहमान जब आते हैं तो बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। ये नुकसान भी करते हैं और हम इन्हें मारना भी नहीं चाहते हैं और ये हमारे महंगे से महंगे सामान को भी ख़राब कर देते हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा घरेलू नुस्खा जिसका इस्तेमाल करने के बाद ये तुरंत ही भग जाएंगे, फिर आपके घर में कभी नहीं दिखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और वीडियो में देख लेते हैं कि क्या है वो घरेलू नुस्खा। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है बर्तन। मैं हमेशा बोलती हूँ ऐसे बर्तन का आप इस्तेमाल करें जो आपके खाने पीने के यूज़ में ना हो। अब इसी में आपको लेना है दो बड़े चम्मच के करीब बेसन। बेसन की जगह आप चाहे तो आटा ले सकते हैं, गेहूं का आटा हो या फिर चावल का आटा हो, तीनों में से आप कुछ भी ले सकते हैं। इसी बेसन में आपको डालना है आधा चम्मच के करीब सोडा, मीठा सोडा जो खाने वाला होता है वो डालना है। आधा चम्मच के करीब हमें लेना है डिटर्जेंट पाउडर, कोई सा भी आप ले सकते हैं, जो भी आपके घर में हो वो ले लें, आधा चम्मच के करीब। उसके बाद अब आपको इसमें डालना है पानी। पानी डालकर अब आपको इसका, जैसे आप आटा गूंथते हैं वैसे नहीं करना है, पानी डालकर आपको इसका पेस्ट बनाना है। और ये पेस्ट भी हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, इसलिए पानी आप थोड़ा-थोड़ा कर कर डालें और अच्छा सा पेस्ट रेडी कर लें। दोस्तों, आप ये वीडियो कौन सी जगह से देख रहे हैं मुझे कमेंट में फटाफट से बता दें ताकि मुझे पता चल जाए मेरी वीडियो कहाँ तक पहुँची है। तो इस तरह से अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसका पेस्ट रेडी कर लेंगे कुछ इस तरह से। आपको लगता है कि ये जो पेस्ट है वो ज़्यादा पतला हो गया है तो इसमें अगर आप बेसन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप बेसन की क्वांटिटी को थोड़ा सा बढ़ा दें। अगर आप आटा का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आटा की क्वांटिटी थोड़ा अच्छे से बढ़ा दें। बस ऐसा होना चाहिए कि हम इसे किसी भी चीज़ पर लगाएं अच्छे से लग जाए। अब इस रेमेडी में जान डालेंगे इस मेडिसिन से। जी हाँ दोस्तों, घर में बहुत सारी एक्सपायरी मेडिसिन पड़ी होती है। आपको क्या करना है, उनमें से एक टैबलेट ले लेना है, फिर वो किसी भी चीज़ का हो, एक टैबलेट आप ले लें। इस टैबलेट को किसी पेपर पे आप इस तरह से रख कर अच्छे से कूट कर इसका फाइन पाउडर बना लें। आप इस मेडिसिन की जगह मच्छर भगाने वाली जिस अगरबत्ती का इस्तेमाल करते हैं हम लोग, उसको भी पाउडर बनाकर आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों में से आप कुछ भी ले लें। ये रहा हमारा पेस्ट जो हमने रेडी किया था, उसी के अंदर अब हम ये जो हमने मेडिसिन का पाउडर बनाया है ये भी हम डाल देंगे। इसी से हमारे जो घरेलू नुस्खा है उसमें जान आएगी। इन सारे चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स करके अच्छा सा पेस्ट रेडी कर लेना है। तो ये देखिए सारी चीज़ें जो है अच्छे से मिक्स हो गई हैं और ये हमारा जो रेमेडी है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। हमें इसको अप्लाई कैसे करना है चलिए आगे वीडियो में हम देख लेते हैं। अब इसी पेस्ट का हम दो तरीके से इस्तेमाल करेंगे। तो जो पहला तरीका है उसके लिए आपको क्या करना है, घर में जो बेकार ब्रश हो जाते हैं जिनको यूज़ करने के बाद हम फेंकने के लिए रखे होते हैं, उसका इस्तेमाल करना है आपको। ध्यान रखिए, जो आप दांत साफ करते हैं उसका इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, बेकार ब्रश का इस्तेमाल करें। आपको क्या करना है, इसी ब्रश के ऊपर ये जो हमने पेस्ट बना कर रखा है ना, इसी ब्रश के ऊपर ये सारे पेस्ट जो है अच्छे से लगा लेना है। देखिए पेस्ट बिल्कुल परफेक्ट है, वरना ये अच्छे से इस ब्रश के ऊपर लगता नहीं। इस ब्रश पे लगाने के बाद आपको क्या करना है, इस ब्रश को जो मेन गेट है वहाँ पर आपको रख देना है। ये काम आपको शाम को करना है, क्योंकि जब सब लोग सो जाते हैं ना तभी ये चूहे आते हैं। और जब दूसरा तरीका है, ये जो बचा पेस्ट है, आपको क्या करना है, न्यूज़पेपर ले लेना है, कोई सा भी पेपर अगर आपके पास हो आप ले लें और इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में उन्हें कर लें। उसके बाद इसी पेपर के ऊपर आपको इस पेस्ट को अच्छे से अप्लाई कर लेना है। अब इसी पेपर के टुकड़े को आप वहाँ रख दें जहाँ आपको लगता है कि चूहा बहुत ज़्यादा आता है। जैसे कि आप किचन में रख रहे हैं तो गैस के नीचे रख दें, क्योंकि यहाँ पर भी चूहा बहुत ज़्यादा आता है। मेन गेट पर रख दें, स्टोर रूम में रख दें, जहाँ पे भी आपको लगता है कि चूहा बहुत ज़्यादा परेशान करता है वहाँ पे इस पेपर के टुकड़े को रख दें। बच्चों से, और हाँ दोस्तों, बच्चों को थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए आप इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई करें। अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं चूहा से तो बहुत ही कारगर यह नुस्खा है, एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपना अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।